फ्रेंड्स, आज की वीडियो में हम बात करेंगे अमेरिकन पोएट Emily Dickinson की एक फेमस पोएम के बारे में जिसका नाम है ट्रीज़। फ्रेंड्स, ये जो पोएम है ये एक समर डे को डिस्क्राइब करती है, यानी पोएट जो हैं वो एक समर के दिन में बाहर नेचर में घूम रही हैं और जो कुछ भी वो देखती हैं नेचर में, जिस तरह की मूवमेंट्स को देखती हैं, नेचर की ब्यूटी को देखती हैं, उन सभी चीज़ों को वो यहाँ इस पोएम में डिस्क्राइब करती हैं। फ्रेंड्स, ये जो पोएम है ये 28 लाइंस की है जो कि 7 क्वाट्रेन्स यानी 4 लाइन स्टैंजा में बांटी गई है। साथ ही फ्रेंड्स, इस पोएम में कोई डेफिनेट राइम स्कीम नहीं है। अब अगर बात करें इस पोएम की थीम की तो वो हो जाएगी ब्यूटी ऑफ नेचर, यानी नेचर की जो खूबसूरती है। खूबसूरती सिर्फ विजुअल फॉर्म में ही नहीं बल्कि उसकी जो साउंड होती है, जो उसकी स्मेल होती है, ये सब क्या करती है, ये नेचर की खूबसूरती को बढ़ाती चली जाती है। इसे पोएम में पढ़ेंगे तो और बेहतर तरीके से समझेंगे। फ्रेंड्स, Emily Dickinson एक अमेरिकन पोएट थी। उनका जन्म हुआ था दिसंबर 10, 1830 में और उनकी डेथ हुई थी 15 मई 1886 में। उनकी पोएम्स में ज़्यादातर डेथ और इमॉर्टैलिटी के थीम्स हुआ करते थे, लेकिन ये पोएम इससे थोड़ी अलग है। साथ ही फ्रेंड्स, इन्होंने अपनी पूरी लाइफ टाइम में 1775 पोएम्स लिखी हैं, लेकिन इम्पॉर्टेंट बात यहाँ ये है कि इनमें से किसी भी पोएम का उन्होंने कोई टाइटल नहीं दिया था, तो जितनी भी पोएम्स हैं वो अपनी फर्स्ट लाइन के थ्रू ही जानी जाती हैं। साथ ही फ्रेंड्स, बात करें इनकी फेमस पोएम्स की तो उसमें because I could not stop for death, I measure every grief I meet, success is counted sweetest, ये सभी शामिल हैं। तो चलिए फ्रेंड्स, अब आगे बढ़ते हैं और इस पोएम को पढ़कर समझने की कोशिश करते हैं। The trees like tassels hit and swung. Friends, tassels किसे कहते हैं? तो हिंदी में अगर हम कहें तो फुदने, जो कि औरतों के कपड़ों के छोर पर लटके रहते हैं। इस तरह का आप पिक्चर में देख सकते हैं। तो जिस तरह ये हवा में झूलते रहते हैं, आपस में टकराते रहते हैं, ठीक उसी तरह जो पेड़ हैं वो भी हवा में झूल रहे हैं और आपस में टकरा रहे हैं। There seem to rise a tune from miniature creatures. और साथ ही ऐसा लग रहा है जैसे एक ट्यून, एक साउंड जो है वो पैदा हो रही है miniature creatures से, यानी जो छोटे-छोटे क्रिएचर्स हैं, जो इंसेक्ट्स हैं, उनसे एक धुन पैदा हो रही है, जो उनकी आवाज़ है उससे एक धुन पैदा हो रही है। अकम्पनीइंग द सन, और ये सब क्या कर रहे हैं तो ये सन को, सूरज को अकम्पनी कर रहे हैं। यानी दिन का समय है, जो पेड़ हैं वो हवा में यूं ही झूल रहे हैं, टकरा रहे हैं और इंसेक्ट्स की आवाज़ें आ रही हैं जो बिल्कुल किसी धुन की तरह सुनाई दे रही हैं।
Far psalteries of summer enamouring the ear. Friends, psalteries किसे कहते हैं? तो सैल्ट्रीज यानी भजन। तो यहाँ पर पोइट कह रहे हैं कि जो होली सॉन्ग्स हैं समर के, अब समर के होली सॉन्ग्स क्या होते हैं? जो चिड़ियों की चहचहाहट होती है, इंसेक्ट्स की आवाज़ें होती है, जो समर विंड बहती है, उन सभी की जो आवाज़ें हैं वो ईयर को इनेमरिंग कर रही हैं, यानी हमारे कानों को बहुत ही अच्छी लग रही हैं सुनने में। They never yet did satisfy remotest, लेकिन ये जो साउंड्स हैं ये कभी हमें सेटिस्फाई नहीं कर पाती, यानी ऐसा नहीं है कि हमने यह आवाज़ सुन ली और अब हम सेटिस्फाई हो गए हैं। रिमोटेस्ट यानी बिल्कुल भी ऐसा नहीं होता है, बल्कि हम क्या करते हैं, हम इस साउंड को और क्रेव करते हैं, हम इसे और भी ज़्यादा सुनना चाहते हैं। व्हेन मोस्ट फेयर, और ये बात क्या है, ये सच है, यानी यहाँ पर सिंपली पोइट ये समझा रहे हैं कि जो समर की आवाज़ें हैं ये हमारे कानों को बहुत ज़्यादा भाती हैं, लेकिन प्रॉब्लम ये है कि हम एक बार इसे सुनकर सेटिस्फाई नहीं होते, हम इसे बार-बार सुनना चाहते हैं। The sun shone whole at intervals, यानी जो सूरज है वो होल यानी पूरा दिखाई दे रहा था कुछ इंटरवल्स के लिए, कुछ समय के लिए। Then half then utter hid, फिर क्या हुआ, फिर वो हाफ दिखने लगा और फिर वो पूरी तरह से छिप गया। अब ऐसा कब हो सकता है, जब आसमान में बादल हों, तो उन बादलों के पीछे सूरज क्या करता है, वो छिप जाता है। यानी पोएट के अनुसार पहले हमें पूरा सूरज दिख रहा था, फिर थोड़े बादल आ गए तो आधा सूरज दिखने लगा और फिर सूरज पूरी तरह बादलों के पीछे छिप गया। As if himself were optional and had estates of cloud, और ऐसा लग रहा था मानो सूरज जो हो वो यहाँ पर ऑप्शनल हो, यानी क्लाउड्स जो हैं वो ज़रूरी हैं और सूरज ही ऑप्शनल हो, इस तरह की यहाँ पर हमें फीलिंग आ रही थी। और साथ ही ऐसा लगता था कि सूरज के पास क्या है, एस्टेट्स ऑफ क्लाउड। एस्टेट यानी प्रॉपर्टी, ज़मीन, बड़ी बड़ी ज़मीन को कहा जाता है एस्टेट। तो सूरज के पास कैसी एस्टेट है, तो क्लाउड्स की, यानी आसमान में जो बादल फैले हुए हैं वो क्या है, वो सब कुछ सूरज की प्रॉपर्टी है। देखकर हमें ऐसा लग रहा है। Sufficient to enfold him eternally from view, और ये जो बादल हैं ये सफिशिएंट हैं कि ये क्या करेंगे, हमेशा के लिए सूरज को लोगों की नज़रों से छिपा सकते हैं। इटर्नली यानी हमेशा के लिए। इतने ज़्यादा बादल हैं आसमान में कि ये सूरज को हमेशा के लिए लोगों की नज़रों से छिपा सकते हैं। Except it were a whim of his to let the orchards grow. Friends, whim का मतलब होता है ज़िद। तो यहाँ पर क्या पोएट कह रहे हैं कि सूरज हमें कभी नहीं दिखता अगर ये उसकी खुद की विम नहीं होती, उसकी ज़िद नहीं होती कि वो क्या करेगा, ऑर्चर्ड्स को यानी बगीचों को ग्रो करने में हेल्प करेगा। यानी सूरज की रोशनी से ही क्या होता है, जो प्लांट्स होते हैं वो बड़े होते हैं। तो ये सूरज की ज़िद है कि वो इन प्लांट्स को बड़ा करेगा, प्लांट्स पर फ्लावर्स और फ्रूट्स लाएगा, इसीलिए वो बाहर निकलता है।
वरना जितने उसके पास बादल हैं वो हमेशा के लिए उन बादलों के पीछे छिप कर रह सकता है। A bird sat careless on the fence, यानी एक चिड़िया कहाँ बैठी थी, तो जो फेंस यानी जो बाड़ा होता है उसके ऊपर ये चिड़िया आकर के केयरलेसली बैठी हुई थी। One gossiped in the lane, और एक क्या कर रही थी वो लेन में, यानी जो गली होती है उसमें गॉसिप कर रही थी, बातें कर रही थी। अब चिड़िया क्या बातें करेगी, तो चिड़िया की जो चहचहाने की आवाज़ थी वो हमें सुनाई दे रही थी। On silver matters charmed a snake just winding round a stone. अब देखिए फ्रेंड्स, सूरज की जो रोशनी पड़ती है तो क्या होता है, कई सारी चीज़ें जो है वो शाइन करने लगती हैं, और ये देखकर एक स्नेक, एक सांप जो है वो चार्म्ड हो गया, मंत्रमुग्ध हो गया और उन चीज़ों की तरफ वो अट्रैक्ट हो गया। ठीक उसी तरह से वो राउंड हो रहा था मानो वो एक स्टोन की तरह हो। यानी ये जो सूरज की रोशनी थी, इसकी जो चमक थी, ये एक स्नेक को भी अपनी ओर अट्रैक्ट किए जा रही थी। इस तरह से एक सिल्वरी शाइन थी इसमें। Bright flowers slit a calyx. Friends, calyx किसे कहते हैं, तो फूल के नीचे ये जो हरा हिस्सा होता है उसे कैलिक्स कहा जाता है। तो यहाँ पर पोएट कहते हैं कि जो ब्राइट फ्लावर्स हैं, जो चमकदार फूल हैं, वो क्या करते हैं, एक कैलिक्स को स्लिट कर देते हैं, यानी उसे कट करते हुए बाहर निकल आते हैं। And soared upon a stem, और एक स्टेम के ऊपर ये क्या करते हैं, ये सोर करते हैं, यानी कह सकते हैं हम फैले हुए रहते हैं। जिस तरह से एक फ्लावर होता है, नीचे स्टेम होता है, फिर ऊपर कैलिक्स होता है और सबसे ऊपर में जो उसकी पेटल्स होती हैं वो होती हैं। तो बिल्कुल वैसे ही एक फ्लावर को यहाँ पे पोएट डिस्क्राइब कर रही हैं, बस कहने का इनका तरीका जो है वो थोड़ा अलग है। Like hindered flags sweet hoisted with spices in the hem. और ये फ्लावर्स कैसे लगते हैं, तो हिंडर्ड फ्लैग्स की तरह, ऐसे फ्लैग्स की तरह जिन्हें कभी पहले हॉइस्ट नहीं किया गया हो, बल्कि उन्हें मोड़ कर यूँ ही रख दिया गया हो, और उन्हें अब क्या किया गया, उन्हें स्वीटली हॉइस्ट किया गया है, प्यार से उन्हें अब झंडों को फहराया गया है। बिल्कुल वैसे लगते हैं ये फूल। और साथ ही जो फूलों की खुशबू है विथ स्पाइसेस, यानी स्पाइसेस की जैसी है, जो मसाले होते हैं बिल्कुल वैसी खुशबू आ रही है। और यह खुशबू कहाँ छुपी है, तो इन द हेम, उसके जड़ में। यानी जिस तरह से एक फ्लावर होती है, हवा में यूँ ही धीरे धीरे ये फ्लावर्स जो हैं वो झूमते रहते हैं और उनसे जो स्मेल आती है, बिल्कुल जो स्वीट स्मेल होती है स्पाइसेस की तरह, उन सभी चीज़ों को यहाँ पर पोइट जो है वो डिस्क्राइब करती हैं। It was more I can not mention, यानी इतनी चीज़ें बताने के बाद स्पीकर कहती हैं कि और भी बहुत था। It was more यानी और भी बहुत था, लेकिन मैं अब इनके बारे में नहीं बता सकती हूँ, इतनी ज़्यादा चीज़ें हैं कि मैं नहीं बता सकती हूँ।
How mean to those that see, और कितना गलत हो रहा है उनके साथ जो देखते हैं। क्या देखते हैं? Van Dyck's delineation of nature summer day. Friends, Van Dyck जो थे ये एक बहुत ही फेमस पेंटर थे, नामी पेंटर थे, और इनकी ड्राइंग्स जो थी, इनकी जो पेंटिंग्स थी, उन्हें कहा जाता था कि वो काफ़ी ज़्यादा रियल होती है। तो ये जो वैन डीक हैं, इन्होंने एक समर डे की, नेचर में जो समर डे होता है उसकी एक तस्वीर बनाई। और स्पीकर कहती हैं कि जो भी इन तस्वीरों को देखता है उनके साथ कितना गलत हो रहा है, क्योंकि जो वैन डीक हैं, जो इतने बड़े पेंटर हैं, वो भी क्या कर रहे हैं, वो भी एक सही तस्वीर नहीं बना सकते हैं नेचर की इस खूबसूरती का। जो खूबसूरती हमारी आंखों के सामने हमें दिखाई दे रही है वो एक पेपर के टुकड़े पर आप कभी नहीं बना सकते हैं। वो जो खूबसूरती, वो साउंड की, वो स्मेल की, वो आपके पेपर्स पर कभी नहीं आएगी। इसलिए जो लोग उस पेपर को देखकर, उस ड्राइंग को देखकर नेचर की ब्यूटी को इमेजिन कर रहे हैं, उनके साथ क्या हो रहा है, बहुत गलत हो रहा है। यहाँ पर फ्रेंड्स ये पोएम ख़त्म होती है। पोएम में पोइट एक समर डे को डिस्क्राइब कर रही हैं और वहाँ पर जो नेचर की ब्यूटी है उसके साउंड से, उसकी स्मेल से और साथ ही जो वो देखती हैं उन सभी चीज़ों को वो यहाँ पर धीरे धीरे डिस्क्राइब करती हैं। तो फ्रेंड्स ये थी Emily Dickinson की पोएम ट्रीज़। अगर आपको वीडियो पसंद आई तो प्लीज़ लाइक, कमेंट और शेयर करिए।